नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको अंजीर खाने के स्वास्ति वर्दक फायदों के बाने में बताने वाले हैं जियां दोस्तों सर्दियों के दिनों में अंजीर सेहत के लिए बहुती ज़्यादा लापकारी माना जाता है अंजीर बहुती स्वादिश्ट और रसिला फल होता है यह फल नाशपती के आकार का होता है और यह रसिला एवंग गुद्देदार होता है यह फल दिखने में हलका पेला गेरा सुनेरा या गेरा बेंगने रंका भी होता है अंजीर के फल को सुखा कर मेवे की तरह भी उप्योग में लिया जा सकता है इन सुखे अंजीर फल को मेवो की तरह टुकड़े टुकड़े करके या कूट करके या दूद या चीनी के साथ मिला कर खाया जाता है तो दोस्तो ये थे इसके कुछ बेसिक फाइदे चलिए दोस्तो अब आपको रोबरो कराते हैं इसके कुछ में फाइदों से जो की खास तोर पर आपकी हैल्थ के लिए होते हैं अगर आप इसे खाते हैं तो तो दोस्तो ऐसे कुण कुण से फाइदे इसका सबसे पेला फाइदा आता है बवासीर के उपचार में जिया दोस्तो शाम को तीन से चार सूखे अंजीर को पानी में बिगो कर रख दें सुबह होते ही अंजीरों को मसल कर इने रोजाना अगर आप लोग खाते हैं तो खाली पेट खाने से आपको बवासीर से आराम मिल सकता है और कुछी दिनों में बवासीर खत्मोंने लगती है दोस्तो इसका अगला बेनिविट्स होता है अस्तुमा के रोग में अस्तुमा रोग में रोजाना सुखा अंजीर खाने से फाइदा होता है इसे खाने से बल गम याने की कफ भान निकल जाता है और अस्तुमा के मरीच को रहत मिलती है सुखे अंजीर के सेवन से कफ नहीं जमता है और तो और किसी भी प्रकार के बुखार में अंजीर का सेवन लापकारी माना जाता है प्रती दिन 2-4 सुखे अंजीर को दूद में गर्म करकर लेने से कफ की मातरा कम होने लगती है और शरीर में एक नई एनरजी आ जाती है और अस्तुमा से छुटकारा मिलता है अस्तुमा की विमारी में अंजीर के पते बहुती लापकारी माने जाते है अगला इसका फायदा आता है दोस्तों हड्डियों को मजबूत बनाने में अंजीर में केल्शेम भरपुर मातरा में पाए जाता है सिर्फ दिन बर में 4-5 अंजीर को खाने से आपकी हड़िया मजबूत बनने लगती है इसलिए अगर आप अपनी हड़ियों को मजबूत बनाना चाते हैं तो इस चमतकारी फल को आपको जरूर खाना चाहिए अगला इसका फायदा होता है दोस्तों खून की कमी को दूर करने में अंजीर में आइरन प्रचुर मातरा में पाये जाता है आइरन के अलावा इसमें केल्शम भी अच्छी मातरा में पाये जाता है इसलिए अंजीर के सेवन से एने मियाने की खून की कमी को दूर किया जा सकता है आठ अंजीर और दस मुनक्के को 200 मिली लीटर दूद में उबाल कर पीने या विर्खाने से खून की कमी को दूर किया जा सकता है यह खुन बढ़ाने का बहुती कारगर उपाई माना गया है अगला इसका फाइदा होता है दिल की बिमारियों से बचाने में जी हाँ दोस्तों सुखे हुए अंजीर में ओमेगा 3 fatty acid और फेनॉल्स के साथ ओमेगा 6 fatty acid भी भरपूर मातरा में होते हैं जो हमें दिल की बिमारियों से बचाते हैं अगला इसका फाइदा होता है शरीर की ताकत को बढ़ाने में अंजीर को खाकर दूद पीने से शरीर को ताकत मिलती है डायबिटीज के मरीज भी ऐसा कर सकते हैं अंजीर खाने से डायबिटीज में भी लाब होता है इसके अलावा दोस्तो जुखाम में हाइपरटेंशन को दूर करने में कब्ज को दूर करने में कमर दर्द को दूर करने में भी अंजीर काफी फाइदे मन माना जाता है इसका दोस्तो नेश्ट फाइदा होता है डाइबिटीज में डाइबिटीज में अन्य फलो की अपेक्षा अंजीर का सेवन खास तोर पर काफी फाइदे मन माना जाता है जो लोग इंसूलीन लेते हैं उनके लिए बहुती ज़्यादा फाइदे मन है इसमें पोटेश्यम की अच्छी मातरा पाई जाती है जिसे बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है किसी भी तरह का भारी पदार्त अगर पेट में चला गया है तो उसे निखालने में अंजीर का सेवन बहुती उपयोगी मना जाता है और इसके अलावा दोस्तों सिर्दर्द को दूर करने में भी अंजीर काफी लापकारी मना जाता है तो दोस्तों ये थे अंजीर के स्वास्ति वर्दक फाइदे और लाप उमीद करता हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भुले अगर आप लोग नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जब दमाएं वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद